दोस्तों, कल के एपिसोड में मैंने आप सबसे एक सवाल किया था कि pm kisan yojana की आठवीं किस्त जो कि बहुत से किसानों के खाते में नहीं आई है, क्या आप इस बारे में जानकारी चाहते हो कि आखिर कुछ लोगों के खाते में, कुछ किसानों के खाते में ये किस्त क्यों नहीं आई? तो आप लोगों ने मुझसे कहा था कि जितना जल्दी हो सके इसके बारे में हमें जानकारी दीजिए। तो आज के इस एपिसोड में हम इसी के बारे में बात करेंगे और साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि ये जो किस्त है वो, ये जो मतलब फ़ायदा है वो किसको मिलने वाला है, किसको नहीं मिलने वाला है, क्योंकि ये सबके लिए नहीं है। साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि आप ये भी पता लगा सकते हो कि आप अपने गांव में, आप अपने ज़िले में, आप अपने राज्य में, आप अपने भारत में इसकी ये जो किस्त है कौन कितना ले चुका है, किसकी क्या प्रॉब्लम की वजह से उसको किस्त नहीं मिल पा रही है, अगर आपने रजिस्ट्रेशन कराया हुआ है तो उसका स्टेटस क्या, हर एक जानकारी आज आपको इस एपिसोड में मिलने वाली है। लेकिन दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको jilit official की तरफ से ईद मुबारक हो। हर ईद से ये थोड़ा सा अलग है, थोड़ा सा अलग है ना, क्योंकि ईद हो और भला मतलब बिना गले लगे ईद की मुबारकबाद थोड़ा फीका लगता है। मेरी आपसे दोस्तों गुजारिश है, नियमों का पालन करते हुए, इस कोरोना के जो नियम है, नियमों का पालन करते हुए ईद मनाएं। आइए आज वादा करते हैं हम अपना और अपनों का ख्याल रखते हुए अपने त्योहारों को मनाएंगे। दोस्तों, इस ये जो स्कीम है यानी कि pm kisan yojana है, इसके बारे में ज़रा विस्तार से मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। सरकार ने सात मई तक ग्यारह करोड़ अस्सी लाख छियानवे हजार नौ सौ पचहत्तर लाभार्थियों में से आठ करोड़ तिहत्तर लाख उनतालीस हजार एक सौ सत्ताईस का एफ टी ओ जनरेट कर दिया है। लेकिन कुछ किसान ऐसे हैं जिनके खाते में ये रकम नहीं आया है। आखिर क्यों नहीं आया, क्या गड़बड़ी है और इस गड़बड़ी का पता कैसे किया जाए, वो भी आपको अपने फ़ोन या पी सी से घर बैठे, किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं, घर बैठे ही आप इसका पता लगा सकते हो। सबसे पहले आपको बता दूं आखिर ऐसे कौन कौन से लोग हैं जिनको ये सुविधा नहीं मिल सकती है। तो पहले जो है इनकम टैक्स चुकाने वाले व्यक्ति के साथ उसके परिवार को भी इस योजना का फायदा नहीं मिलेगा। <laughs> इस बात को जरा ध्यान दीजिएगा। जो लोग खेती की जमीन का इस्तेमाल कृषि कार्य की जगह दूसरे कामों में करते हैं उनको भी इसका फायदा नहीं मिलेगा। और बहुत से ऐसे किसान हैं जो दूसरों के खेतों पर किसानी का काम करते हैं, ऐसे किसान भी इस योजना का लाभ नहीं उठा सकते हैं। दोस्तों, अगर कोई किसान खेती करता है मगर खेत उसके पिता या दादा के नाम है, तब भी वो इस योजना का फायदा नहीं उठा सकते हैं। अगर कोई खेती की ज़मीन का मालिक है और खेती भी करता है लेकिन वो सरकारी कर्मचारी है या रिटायर हो चुका हो, मौजूदा या पूर्व सांसद, विधायक, मंत्री हो, तो उन्हें भी ये pm kisan yojana का लाभ जो है नहीं मिल सकता। साथ ही प्रोफेशनल रजिस्टर्ड डॉक्टर, इंजीनियर, वकील, चार्टर्ड अकाउंट या इनके परिवार के लोगों को भी इस योजना का फायदा नहीं मिलेगा। और अगर किसी किसान की आधार और बैंक खाते में नाम मेल नहीं खा रहा है तो भी उसके खाते में ये रकम नहीं आएगा, जो कि इस बार बहुत से लोगों के इसी वजह से पैसे फंसे हुए हैं। और मैं आपको आगे बताने वाला हूं कि आपकी एग्जैक्ट गड़बड़ी क्या हुई जिस वजह से आपकी किस्त नहीं आई है, अगर नहीं आई है तो। दोस्तों यहाँ पे छोटी सी मेरी एक राय मैं आपको बताना चाहूँगा। कुछ किसान ऐसे हैं जिनके पास खेती करने के लिए अपनी ज़मीन नहीं है, तो वो दूसरों की खेतों में खेती करते हैं। तो ऐसे में इस फायदा का, इस योजना का लाभ वो नहीं उठा सकते हैं। तो मुझे लगता है दोस्तों इसके बारे में सरकार को ज़रा सोचनी चाहिए थी, क्योंकि देखिए पहले से उसके पास खेत खेत नहीं है खेती करने के लिए, और वो जो दूसरे की खेत में जाकर खेती कर रहा है, तो ऐसे में भाई मतलब आप ज़रा सोचो, एक तो वो उस ज़मीन का इस्तेमाल करने के लिए खेती के लिए वो उसमें जो भी कुछ प्रॉफिट होंगे, एक तो इन्वेस्टमेंट करेगा, जो भी प्रॉफिट होंगे उस प्रॉफिट को भी वो मालिक के साथ शेयर करेगा, खेत मतलब ज़मीन के मालिक के साथ, और जो सरकार से जो फायदे मिल रहे हैं उससे भी वो बचने वाला है। तो ऐसे में दोस्तों मुझे लगता है कि एक कहावत आपने सुनी होगी कि दिन पर दिन अमीर जो है और अमीर होता जा रहा है, गरीब जो है और गरीब होता जा रहा है। तो कहीं ना कहीं ये जो है यहाँ सही बैठता है। तो ऐसे में मुझे लगता है इसके लिए कुछ और सोचा जा सकता था, या फिर कुछ और सोचकर इन लोगों को इस फायदा को पहुँचाना इन लोगों तक शायद मुझे लगता है पहुंचाना चाहिए था। खैर ये तो मेरी राय है, आपकी राय कुछ और हो सकती है, प्लीज़ आप कमेंट करके ज़रूर मुझे बताएं। तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ें आप समझ चुके हो, बहुत ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, सब कुछ क्लियर है जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर ज़रूर करें। और हाँ, कोई किसान ऐसा अगर है जो कि इंटरनेट का इस्तेमाल नहीं कर सकता है, जिसके पास स्मार्टफोन नहीं है, जिसके पास पीसी डेस्कटॉप नहीं है, तो ऐसे में अगर आपके पास है तो आप उनकी मदद कर सकते हो। दूर से करो, पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोरोना को ध्यान में रखते हुए अगर कोई ज़रूरतमंद है, कोई जानना चाह रहा है, क्योंकि भाई बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए ये जो रकम है, ये जो किस्त है, वो बहुत मायने रखती है। अगर वो परेशान है तो आप थोड़ा उनकी मदद कर देंगे तो बेहतर होगा। फिलहाल दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर में आपको टाइप करना है P M Kisan dot G O V dot in. इस पर जैसे ही आप जाओगे इस तरह का एक पेज आपको देखने को मिल सकता है। यहाँ आपको डैशबोर्ड को ढूंढना है। अगर आप वेब व्यू में होते हो यानी कि डेस्कटॉप व्यू में होते हो तो आपको हो सकता है ये डैशबोर्ड जो है यहाँ ना दिखे, कहीं और दिखे। तो ऐसे में आपको इसको ढूंढ लेना है। ढूंढकर आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपको यहाँ चार चीज़ें सिलेक्ट करनी होगी। देखिए मैं सबसे पहले गूगल क्रोम का इस्तेमाल कर रहा था, बट उसमें जो है ये काम नहीं किया, तो मैं यहाँ मोजिला फायरफॉक्स में इस्तेमाल कर रहा हूँ, अभी आपको बता रहा हूँ। हालांकि गूगल क्रोम में भी मैंने इससे पहले देखा हुआ था, वहाँ भी ठीक ठाक काम कर रहा था, बट अभी कुछ देर से वो काम नहीं कर रहा है। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आप भी एक बार ब्राउजर बदल लें। अभी यहाँ आपको चार चीज़ें जैसे कि स्टेट, डिस्ट्रिक्ट, सब डिस्ट्रिक्ट और विलेज, ये चारों चीज़ें को आपको सिलेक्ट कर लेनी है अपना। तो मैं यहाँ पे आपको बताने के लिए बस मैं दे देता हूँ, जैसे कि उत्तर प्रदेश मैंने सिलेक्ट कर लिया, डिस्ट्रिक्ट में भी हम ऐसे ही मतलब मैं बस लखनऊ में दे दे रहा हूँ। उसके बाद यहाँ मैंने दे दिया। अब जो है यहाँ विलेज को भी मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। करने के बाद आपको क्लिक करना है शो के ऊपर। जैसे आप करोगे तो यहाँ की जो जानकारियाँ हैं वो आपको कुछ इस तरह से यहाँ दिख जाएगी, यानी कि कितने किसान रजिस्टर्ड है, तो पाँच सौ नवासी किसान टोटल रजिस्टर्ड है। रिसीव्ड ऑल पेमेंट्स, साथ में यहाँ पे आधार स्टेटस भी आपको पता चल रहा है, यानी कि बहुत से लोगों के आधार जो है एक्सेप्टेड हो चुका है, कुछ के रिजेक्टेड हुआ है, कुछ के इनवैलिड है। पेमेंट स्टेटस आपको यहाँ एक नई टैब मिल जाएगी बगल में ही, विलेज स्टेटस के बगल में। तो यहाँ जब आप क्लिक करोगे कुछ इस तरह से आपको जानकारियां दिख जाएगी। जैसे ही आप क्लिक फॉर मोर डिटेल पर जाओगे तो यहाँ आपको पूरी की पूरी जानकारी मिल जाएगी। जैसे कि मैं अगर किसी में जाता हूँ यहाँ पे तो आप देख सकते हैं ये एक नई टैब ओपन हो चुकी है और यहाँ जो है उस व्यक्ति की सारी जानकारी आ चुकी है। देखिए दोस्तों, मेरा कोई भी इरादा नहीं है किसी की निजी जानकारी इस तरह से पब्लिकली शेयर करना, लेकिन बस कुछ लोगों को बतानी थी इसलिए मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ। हालांकि कुछ कॉन्फिडेंशियल चीज़ें जो थी वो मैंने हाइड यहाँ पे किया हुआ है। तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आप अपना पता लगा सकते हैं। तो मुझे लगता है ये सारी चीज़ें आप समझ चुके हो, बहुत ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं, सब कुछ क्लियर है जो मैंने आपको बताया। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगेगी। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक करें, इस जानकारी को दूसरों तक पहुंचाने के लिए वीडियो को शेयर जरूर करें। और हाँ, कोई किसान ऐसा अगर है जो कि इंटरनेट का इस्तेमाल नहीं कर सकता है, जिसके पास स्मार्टफोन नहीं है, जिसके पास पीसी डेस्कटॉप नहीं है, तो ऐसे में अगर आपके पास है तो आप उनकी मदद कर सकते हो। दूर से करो, पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कोरोना को ध्यान में रखते हुए अगर कोई ज़रूरतमंद है, कोई जानना चाह रहा है, क्योंकि भाई बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए ये जो रकम है, ये जो किस्त है, वो बहुत मायने रखती है। अगर वो परेशान है तो आप थोड़ा उनकी मदद कर देंगे तो बेहतर होगा। फिलहाल दीजिए मुझे इजाज़त, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।